प्रवर्तन निदेशालय ने गुरुवार शाम दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को उनके आवास से गिरफ्तार कर लिया है। समाचार एजेंसी पीटीआई ने अधिकारियों के हवाले से लिखा है कि गिरफ्तार किए गए दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को शुक्रवार ही पीएमएलए अदालत के समक्ष पेश किया जाएगा। ईडी उनसे पूछताछ के लिए उनकी हिरासत मांगेगी। दिल्ली के मुख्यमंत्री आवास के बाहर इस वक्त भारी संख्या में अर्धसैनिक बल और दिल्ली पुलिस के जवान मौजूद हैं। सीएम आवास के बाहर आप कार्यकर्ताओं की भीड़ लगातार बढ़ रही है। इसके साथ ही आम आदमी पार्टी इस मामले में सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटा रही है। दिल्ली सरकार में मंत्री आतिशी ने सीएम अरविंद केजरीवाल के गिरफ्तार होने की जानकारी दी है। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा, ऐसी खबर आ रही है कि ईडी ने अरविंद केजरीवाल जी को अरेस्ट कर लिया है। ये बिल्कुल साफ था। जितनी भारी संख्या में पुलिस आई थी, जितनी भारी संख्या में अर्धसैनिक बल यहां तैनात थे कि आज ईडी अरविंद केजरीवाल जी को अरेस्ट करने के लिए आ रही है। आतिशी ने इस गिरफ्तारी को बीजेपी और पीएम मोदी की राजनीतिक साजिश करार दिया है। उन्होंने कहा, अरविंद केजरीवाल का गिरफ्तार होना बीजेपी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की एक राजनीतिक साजिश है। मोदी जी को अगर किसी एक नेता से डर लगता है तो वो अरविंद केजरीवाल हैं। अपने आरोप को आधार देते हुए उन्होंने कहा, इस केस की दो साल से जांच चल रही है, लेकिन सीबीआई या ईडी अब तक एक रुपए की भी रिकवरी नहीं कर पाई है। इस केस में 500 से ज्यादा अफसर लगे हुए हैं, हजार से ज्यादा छापे मारे गए हैं। आम आदमी पार्टी के नेताओं और मंत्रियों के घर, उनके दफ्तरों में हर जगह छापे मारे गए, लेकिन उसके बावजूद आज तक एक रुपया नहीं मिला है। तो आज लोकसभा का चुनाव अनाउंस होने के बाद अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी एक राजनीतिक साजिश है। लेकिन मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से कहना चाहती हूँ कि अरविंद केजरीवाल सिर्फ एक इंसान नहीं है, वह एक विचार है। अगर आपको लगता है कि आप एक अरविंद केजरीवाल को खत्म करके एक विचार को खत्म कर सकते हैं, तो आपको गलत लगता है। आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने इस गिरफ्तारी के बाद विरोध प्रदर्शन शुरू कर दिए हैं। अरविंद केजरीवाल के आवास के बाहर धारा 144 लागू की गई है। सीएम आवास के बाहर मौजूद दिल्ली की मेयर शैली ओबरॉय ने समाचार एजेंसी पीटीआई से बात करते हुए कहा है, मुख्यमंत्री के निवास के बाहर इस समय जो खौफनाक स्थिति पैदा हुई है, वो बहुत निंदनीय है। जो कुछ पता चला रहा है, जल्द ही एक बैठक की जाएगी जिसमें आगे की रणनीति तय की जाएगी।
आप नेता सौरभ भारद्वाज ने एक्स पर पोस्ट करके बताया है कि कांग्रेस नेता अरविंद केजरीवाल के घर पहुंच रहे हैं। उन्होंने लिखा, अभी अभी लवली जी का फोन आया है। कांग्रेस नेताओं का एक दल, जिसमें दिल्ली और अखिल भारतीय कांग्रेस समिति के नेता शामिल होंगे, सीएम आवास पहुंच रहा है। आम आदमी पार्टी की नेता आतिशी ने कहा है कि पार्टी की legal team supreme court registrar के घर पहुंच रही है ताकि इस मामले में तत्काल सुनवाई हो सके।